Strength of Materials का ये सेशन टू है, जिसमें मैंने टॉपिक लिया है प्रिंसिपल स्ट्रेसेस का। मैं अपना एक्सपीरियंस बता रही हूँ इस सब्जेक्ट के, इस टॉपिक के साथ। इनिशियल जब मैं इसके क्वेश्चंस करती थी, मुझे अच्छे से समझ में नहीं आई थी चीज़ें तो मैं फॉर्मूला याद रख के उससे क्वेश्चन करती थी। तो लगता था कि इजी है टॉपिक बट वो फॉर्मूला बार बार भूल जाते हैं। थोड़ा सा टाइम निकला, वो फॉर्मूला आपको बार बार रिवाइज करना पड़ता है और ये दिक्कत देता है सबसे ज़्यादा इस टॉपिक में। इस टॉपिक में सबसे बड़ी मिस्टेक स्टूडेंट्स क्या करते हैं कि वो मोर स्ट्रेस को अलग टॉपिक समझते हैं और प्रिंसिपल स्ट्रेसेस जो है वो सारा फिर वो फॉर्मूले से करते हैं, जो मैंने भी गलती करी थी। बट फिर मुझे चीज़ें समझ आई तो ये समझ आया कि मोर सर्किल इतना ज़्यादा अच्छी चीज़ है इसमें कि इससे ही आपका पूरा टॉपिक हो जाएगा। कुछ भी फॉर्मूला आपको याद रखने की ज़रूरत नहीं है। पहली बात तो ये एग्ज़ाम आपका एमसीक्यू बेस्ड होगा, तो उसमें कोई एनालिटिक मेथड से तो आपसे पूछेगा नहीं, आपसे जस्ट आंसर पूछेगा, आप किसी भी मेथड से निकालो। और मोर सर्किल ऐसा सिंपल मेथड है, सिंपल टॉपिक है कि आपको कुछ रटने की ज़रूरत ही नहीं है उसमें। तो आज हम सारे के सारे क्वेश्चंस इसमें करेंगे, तीस पैंतीस क्वेश्चंस है, सारे मोर सर्कल से करेंगे और थ्योरी में भी मैंने पूरा फोकस इसी पे रखा है। तो प्रिंसिपल स्ट्रेसेस समझने से पहले कुछ सिंपल सिंपल प्रॉब्लम लेते हैं। सबसे पहले हमने केस लिया है कि ये एक बॉडी है, इसमें इस तरीके से एक टेंसाइल फोर्स लग रहा है। एक तो टेंसाइल फोर्स लगेंगे तो दोनों अपोजिट फेसेस पे लगेंगी, क्योंकि ये कोई अगर बॉडी है, मैं इसको सिर्फ़ एक ही डायरेक्शन में फोर्स लगा रही हूँ तब तो ये मूव ही हो जाएगी ना, स्ट्रेस नहीं होगी। तो टेंसाइल फोर्स लगाने के लिए मुझे दोनों डायरेक्शन में इस तरीके से फोर्स लगाना पड़ेगा। तो कहीं पर भी फोर्स अगर इस तरीके से स्ट्रेचिंग वाला लग रहा है, स्ट्रेच कर रहा है ऑब्जेक्ट को, तो टेंसाइल होगा, इसका अपोजिट होगा तो कंप्रेसिव होगा। टेंसाइल को हम पॉजिटिव लेंगे, कंप्रेसिव को हम नेगेटिव लेंगे। अब हम पहले समझते हैं कि कोई बॉडी है उसको सब्जेक्टेड है कोई tensile stress, compressive stress, shear stress, तो कैसे कैसे पॉसिबल है ये और कैसे कैसे डिफरेंट प्लेन्स में शियर स्ट्रेस, जो नॉर्मल स्ट्रेस, वो सब हम कैलकुलेट कर सकते हैं। तो ये कोई बॉडी है जिस पर इस तरीके से एक टेंसाइल फोर्स लग रहा है, जिसके कारण इसमें टेंसाइल स्ट्रेसेस आ रहे हैं। अब ये जो वर्टिकल वाले प्लेन है, इन पर तो सिर्फ़ और सिर्फ़ नॉर्मल स्ट्रेस ही एक्ट कर रहा है, क्योंकि ये 90 डिग्री पे इनके टेंसाइल फोर्स है, तो टेंसाइल फोर्स का इन प्लेन की डायरेक्शन में कोई कंपोनेंट नहीं आएगा। तो ये ऐसे प्लेन है जिन पर सिर्फ़ और सिर्फ़ नॉर्मल स्ट्रेस एक्ट कर रहा है। बट अगर मैं कोई ऐसा पॉइंट प्लेन लूँ, जैसे ये वाला प्लेन है जो कि वर्टिकल से थीटा डिग्री पे इंक्लाइंड है, तो इस पर अगर मैं फोर्स के कंपोनेंट निकालूं तो फोर्स एक्ट कर रहा है इस डायरेक्शन में।
तो यहाँ पर इसके प्लेन के अलोंग भी एक फोर्स आएगा और एक नॉर्मली भी फोर्स आएगा। तो इस इंक्लाइंड वाले प्लेन पर शियर स्ट्रेस भी आएगा और नॉर्मल स्ट्रेस भी आएगा। और जब हम डिजाइन करते हैं तो हमारा फोकस रहता है कि कौन सा ऐसा प्लेन है जिस पर स्ट्रेसेस मैक्सिमम आ रहे हैं, मैक्सिमम आ रहे हैं तो उनका मैग्नीट्यूड क्या है, ये सब हमें निकालना होता है। अब यहाँ पर अगर मैं मुझे निकालना हो कि कितना शियर स्ट्रेस होगा, कितना नॉर्मल स्ट्रेस होगा, तो मैं पी फोर्स का कंपोनेंट ले सकती हूँ एक इसके अलोंग, उसको डिवाइड कर दूं जो एरिया आ रहा है उससे, और देन इसी तरीके से मैं नॉर्मल स्ट्रेस भी निकाल सकती हूँ। ये तो हुआ एनालिटिकल मेथड। दूसरा इसमें और भी कॉम्प्लिकेटेड हो सकती है प्रॉब्लम कि ये P1 P1 है और इस तरीके से P2 P2 भी एक्ट कर रहा है, तो फिर मुझे P2 का भी कंपोनेंट लेना पड़ेगा इंक्लाइंड प्लेन पर, तो ये कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है थोड़ा। इसको सिंप्लीफाई करने के लिए हमारे पास टूल है Mohr circle. Mohr circle draw कैसे करना है उसके बेसिक्स आपको पता होना चाहिए, उसके बाद वो प्रॉब्लम में कुछ भी नहीं बचता है, आपको जस्ट कोऑर्डिनेट्स निकालने हैं डिफरेंट पॉइंट्स के। तो ये मैंने एक केस लिया है जिसमें शीयर स्ट्रेस एक नहीं कर रहा है इन प्लेन्स पे, ये वर्टिकल प्लेन है, इस पर टेंसाइल फोर्स P1 लग रहा है, टेंसाइल स्ट्रेस P1 आ रहा है, स्ट्रेस ही मान लेते हैं हम इस P1 को, इजी रहेगा। ये भी P2 है, ये टेंसाइल स्ट्रेस है, और ये P2 है, ये टेंसाइल स्ट्रेस है। अब इस केस में मुझे किसी भी थीटा पॉइंट पर कोई इंक्लाइंड प्लेन है उसके अगर स्ट्रेसेस निकालने हैं तो सबसे पहले तो मैं एक मोर सर्किल प्लॉट करूंगी। मोर सर्किल में दो चीजें आपको पता होनी चाहिए, उसकी एक्स कोऑर्डिनेट है वो डिनोट करता है नॉर्मल स्ट्रेस को, और वाई कोऑर्डिनेट है वो डिनोट करता है शियर स्ट्रेस को। अब मैं बोलूं कि ये दोनों P1 और P2 जिन भी प्लेन पे एक्ट कर रहे हैं उन पर कोई शियर स्ट्रेस नहीं आ रहा है, कोई शियर स्ट्रेस नहीं आ रहा है तो ये दोनों पॉइंट्स ही एक्स एक्सिस पे लोकेटेड होंगे, क्योंकि इनमें जो वाई कोऑर्डिनेट है वो तो जीरो होगा क्योंकि शियर स्ट्रेस नहीं आ रहा है। तो इन दो पॉइंट्स को मैं मोर सर्किल पे प्लॉट कर दूंगी। ये मेरा पहला पॉइंट हो गया, यहाँ पे P2 है वो पॉजिटिव है, P1 भी पॉजिटिव है, तो ये मेरा जहां पर P2 zero का कोऑर्डिनेट है वहां पर ये पॉइंट आ गया, और P1 zero जहां पर है वहां पर ये पॉइंट आ गया मेरा दूसरा। अब मोर सर्किल का जो प्रॉपर्टी है वो ये कहती है कि इन दोनों के बीच की जो डिस्टेंस है वो डायमीटर होगा मोर सर्किल का, और इनका मिड पॉइंट है वो सेंटर होगा। अब मुझे सेंटर पता चल गया, रेडियस पता चल गई, तो मैं प्लॉट कर सकती हूँ मोर सर्किल। इसका मैंने मिड पॉइंट लिया, उसकी ये बीच की डिस्टेंस का हाफ किया, वो रेडियस हो गई, और मैंने ये सर्किल इस तरीके से प्लॉट कर दिया। अब मैं इस सर्किल में बता सकती हूँ कि मैक्सिमम शियर स्ट्रेस है वो कितना होगा। ये टॉप पॉइंट है, इस पर वाई कोऑर्डिनेट मैक्सिमम आएगा तो यही मैक्सिमम शियर स्ट्रेस होगा।
अब एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट है यहाँ पर, कौन से प्लेन पे आ रहा है वो स्ट्रेस, तो ये निकालने के लिए ये ध्यान रखना है आपको कि जिस प्लेन पे मैं शियर स्ट्रेस निकाल रहे हैं, जैसे कि हमारे क्वेश्चन में ये था थीटा, ये प्लेन था, तो ये प्लेन अगर थीटा एंगल बना रहा है किसके साथ, P1 के नॉर्म, P1 और इस प्लेन का नॉर्मल थीटा एंगल बना रहे हैं, क्योंकि ये वाला एंगल थीटा था। थोड़ा सा इसको भी समझ लेते हैं एक बार। ये है वर्टिकल लाइन, ये इंक्लाइंड है, इनके बीच का एंगल थीटा है। तो दो ऐसी लाइंस जो इन दोनों के परपेंडिकुलर है उनके बीच का एंगल भी थीटा होगा। कैसे, जैसे ये है, ये वर्टिकल लाइन के परपेंडिकुलर वाली हॉरिजॉन्टल लाइन होगी और इस इंक्लाइंड प्लेन के परपेंडिकुलर ये पी एन हो गया, तो ये एंगल भी थीटा होगा। अब अगर मुझे P1 और जिस प्लेन के बीच, प्लेन पर मुझे नॉर्मल स्ट्रेस, शियर स्ट्रेस निकालना है, उनके बीच का एंगल अगर पता है तो मैं उस पॉइंट को लोकेट कर सकती हूँ मोर सर्किल पे। जैसे कि ये प्लेन है जो मैं इसको नाम दे देती हूँ कुछ, ए ए डैश ये प्लेन है, इसका नॉर्मल कितना एंगल बना रहा है, थीटा का एंगल बना रहा है, ये थीटा का एंगल बन रहा है P1 के साथ में, तो मैं सर्किल में टू थीटा लूँगी और उस पॉइंट को लोकेट कर दूँगी। ये वाला डायरेक्शन है, ये P1 की डायरेक्शन, इस प्लेन, इसकी डायरेक्शन है, इस वाले फोर्स की। इससे नॉर्मल एंटीक्लॉकवाइज जाने पे थीटा पे है, तो मैं सर्कल पे पॉइंट को लोकेट करूँगी तो थीटा की जगह टू थीटा लूँगी, ट्वाइस करके लूँगी। तो यहाँ से मैं इस डायरेक्शन में एंटीक्लॉकवाइज जाऊँगी, ये टू थीटा मैंने मार्क नोट किया और ये इसके कॉरस्पॉन्डिंग पॉइंट डी है, ये मेरा पॉइंट आ गया। ये पॉइंट है, ये रिप्रेजेंट करेगा इस प्लेन के नॉर्मल स्ट्रेस और शियर स्ट्रेस को। तो दो चीजें पता चल गई, एक तो मैं ये निकाल सकती हूँ कि मैक्सिमम स्ट्रेस कितना होगा, नॉर्मल स्ट्रेस शियर स्ट्रेस दोनों निकाल सकती हूँ। इसमें दिख रहा है आपको साफ साफ, मैक्सिमम नॉर्मल स्ट्रेस आएगा यहाँ पर, मैक्सिमम शियर स्ट्रेस आएगा ये वाला। दूसरा मेरा प्रॉब्लम थी कि किस प्लेन पे आ रहा है, तो किस प्लेन पे आ रहा है ये भी मैं निकाल सकती हूँ, क्योंकि अब मैं किसी भी प्लेन पर नॉर्मल स्ट्रेस शियर स्ट्रेस निकाल सकती हूँ। मुझे यहाँ से थीटा चेक करना है, मेजर करना है, उसका ट्वाइस मुझे मूव कर जाना है इस वाली लाइन से, तो टू थीटा पे रोटेट करके इस तरीके से पॉइंट मार्क कर दिया। अब क्वेश्चन कैसे कैसे बन सकते हैं, नॉर्मल जो, जो शियर स्ट्रेस है मैक्सिमम होगा उसकी मैग्नीट्यूड कितना होगा, मैक्सिमम शियर स्ट्रेस रेडियस के इक्वल होगा, ये आपको दिख रहा है, ये ऐसा पॉइंट है जिसके लिए वाई कोऑर्डिनेट मैक्सिमम है पूरे सर्किल में, या फिर ये वाला ऐसा पॉइंट है। तो इन पॉइंट्स का शियर स्ट्रेस कितना होगा इस सर्किल की रेडियस के जितना, सर्किल की रेडियस आप निकाल ही सकते हो, ये P1 है, ये P2 है, इनके बीच की डिस्टेंस और उसका हाफ।
ये हो गया। दूसरा आपसे ये पूछा जा सकता है कौन सा ऐसा प्लेन है जिस पर कि शियर स्ट्रेस मैक्सिमम है। तो शियर स्ट्रेस मैक्सिमम यहाँ पर 90 डिग्री का एंगल बनेगा उस प्लेन के लिए आएगा। यहाँ पर 90 डिग्री का एंगल बन रहा है मतलब इस वाले डायग्राम में एंगल होगा 45 डिग्री। यही रिलेशन होता है इनके थीटा में आपस में कि मोर सर्किल में टू थीटा है तो एक्चुअल में थीटा होगा। तो मुझे पता चल गया कि इस P1 से जो 45 डिग्री पे जिस प्लेन का नॉर्मल होगा उसका जो शियर स्ट्रेस है वो मैक्सिमम आएगा। अब इस ये जो है किसी पर्टिकुलर पॉइंट पर, जैसे ये पॉइंट डी है, इस पर भी मैं शियर स्ट्रेस निकाल सकती हूँ। कैसे निकालूंगी? ये सर्किल की रेडियस है, ये मुझे पता है किसके इक्वल होगा, ये डिस्टेंस है P2, ये वाली डिस्टेंस है P1। तो सर्किल का डाया इन दोनों के बीच की डिस्टेंस हो गई, तो P1 माइनस P2 ये इन दोनों के बीच की डिस्टेंस है, ये डाया है और रेडियस हो जाएगा इसका हाफ। तो P1 माइनस P2 बाई टू ये इस सर्किल की रेडियस आ गई ये वाली। अब मुझे क्या करना है, मुझे इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट निकालने हैं डी पॉइंट के। तो इस पर मुझे एक तो ये शियर स्ट्रेस निकालना है। शियर स्ट्रेस क्या हो जाएगा मेरा आर साइन टू थीटा। कहीं पर भी कोई थीटा एंगल बनाते हुए कोई अगर इस तरीके से है लाइन, ये जैसे थीटा एंगल बनाते हुए ये है आर, तो मुझे इसके कंपोनेंट अगर लेने हैं दो परपेंडिकुलर डायरेक्शंस में, तो आर इधर है तो जिधर थीटा बना रहा है उधर होता है आर कोस थीटा, और जिधर थीटा नहीं बना रहा है उधर होता है आर साइन थीटा। ये हर जगह कंपोनेंट लेने में आपके काम आएगा, अगर नहीं पता है तो इसको याद रखें। परपेंडिकुलर डायरेक्शन में कंपोनेंट ले रहे हैं, उनके बीच में कोई वेक्टर या कोई लाई कर रहा है तो एक डायरेक्शन में आर कोस थीटा हो जाएगा, दूसरे में आर साइन थीटा हो जाएगा। तो आर साइन टू थीटा तो हो गया मेरा शियर स्ट्रेस। आर की वैल्यू क्या है मेरी, ये वाली P one minus P two by two sine two theta, ये तो आ गया ये वाला टेंजेंशियल स्ट्रेस। और जो नॉर्मल स्ट्रेस है उसकी अगर बात करें तो ये क्या होगा, यहां तक की डिस्टेंस और ये वाली डिस्टेंस हम उसमें ऐड कर दें। अब यहां तक की डिस्टेंस क्या होगी, P one plus P two by two. किसी को अभी भी इसको भी समझने में दिक्कत आ रही है तो मैं इसको थोड़ा और सिंप्लीफाई कर सकती हूँ।
कि P2 तो ये पॉइंट है और रेडियस ये है, तो इन दोनों को अगर आप ऐड करोगे तो आपको ओ पॉइंट पे पहुँच जाओगे, इन दोनों डिस्टेंस को ऐड करोगे तो। तो P2 में अगर आप P2 में आप अगर ये रेडियस वाला ऐड करते हो, ये वाला, तो उस केस में आपको ये मिल जाएगा, जो कि सेंटर पॉइंट है, जो उस मोर सर्किल का सेंटर है, उसके कोऑर्डिनेट्स हैं। इसमें अगर मैं r cos two theta add कर दूँ तो मुझे ये पूरा मिल जाएगा, ये पी एन ये जो है, तो ये तो P one plus P two by two तो यहाँ से लेके ओ तक की ये सेंटर तक की डिस्टेंस हो गई, और ये आर कोस टू थीटा हो गया। तो अब ये फॉर्मूला आपको याद रखने की जरूरत नहीं है, अगर सर्किल आपके पास है तो आप इससे सोल्व कर सकते हो। ज्यादातर प्रॉब्लम तो इसी पे आती है, कुछ कुछ प्रॉब्लम्स ऐसी होती हैं जिनमें शियर स्ट्रेस भी एक्ट कर रहा होता है। उस प्रॉब्लम में जाने से पहले हम एक बार प्रिंसिपल प्लेन की डेफिनेशन समझ लेते हैं। प्रिंसिपल प्लेन क्या कहता है, ऐसा कोई भी प्लेन जिस पर सिर्फ नॉर्मल स्ट्रेस ही एक्ट कर रहा है, शियर स्ट्रेस एक्ट नहीं कर रहा है, तो ऐसे प्लेन को हम प्रिंसिपल प्लेन बोलेंगे। अब हमारे पास दो प्रिंसिपल प्लेन होंगे। जैसे इस क्वेश्चन की बात करूँ तो ऐसे पॉइंट जहाँ पर कोई शियर स्ट्रेस नहीं आ रहा है, वो एक तो मेरे पास ये है और दूसरा ये है, ये ए पॉइंट है, ये बी पॉइंट है, ये ऐसे पॉइंट्स हैं जहाँ पर ओनली नॉर्मल स्ट्रेस एक्ट कर रहा है। इसमें जो बड़ी वाला मैग्नीट्यूड होगा वो मेजर प्रिंसिपल स्ट्रेस बोलेंगे और छोटे वाले को माइनर प्रिंसिपल स्ट्रेस बोलेंगे। यहाँ तक हो गया। अब देखते हैं कि थोड़ा सा डिफरेंट है कि अनलाइक स्ट्रेसेस हैं। पहले क्या था, P1 P2 दोनों ही टेंसाइल थे, तो दोनों ही इधर पॉजिटिव डायरेक्शन में हमने प्लॉट किए। बट अगर एक टेंसाइल है एक कंप्रेसिव है, तो ये ओरिजिन के दोनों साइड प्लॉट होंगे। जैसे कि यहाँ पर क्या हो रहा है, ये तो पॉजिटिव है और ये नेगेटिव है क्योंकि कंप्रेसिव है। तो इस सर्किल पे जब हम इनको प्लॉट करेंगे तो सिग्मा वन तो मेरा पॉजिटिव वाली साइड में आ जाएगा और सिग्मा टू नेगेटिव वाली साइड में आ जाएगा। अब यहाँ पर थोड़ा सा आपको ध्यान रखने की जरूरत होती है, स्पेशली जब आपको न्यूमेरिकल वैल्यू ना देके sigma one sigma two in term में पूछा गया हो। यहाँ पे क्या ध्यान रखना होता है कि अब आपको जो कंसेप्ट था पहले था वही है, इनके बीच की डिस्टेंस है वो डाया होगा, इनका सेंटर पॉइंट है वो सर्कल का सेंटर होगा। और दो चीजें हमें चाहिए होती हैं सर्कल बनाने के लिए कि उसका सेंटर हमें पता हो और उसकी रेडियस पता हो। अब और ओ पॉइंट है वो यहाँ पर होगा कहीं, तो सबसे पहले तो मैं रेडियस निकालूँगी। रेडियस निकालने के लिए मुझे क्या करना है, अब सिग्मा वन और सिग्मा टू को जोड़ना है। पहले मैं दोनों का डिफरेंस ले रही थी क्योंकि इस तरीके से ये सिग्मा टू था और ये सिग्मा वन था, तो मुझे ये वाली डिस्टेंस निकालनी थी, तो मैं दोनों का डिफरेंस ले रही थी। अभी क्या होगा, अब मुझे अभी मुझे ये वाली डिस्टेंस चाहिए, तो फॉर एग्जाम्पल ये अगर दो है, ये तीन है, तो मुझे इन दोनों को जोड़ना होगा।
तो sigma one plus sigma two by two आना चाहिए, बट प्रॉब्लम क्या है कि सिग्मा टू है नेगेटिव, तो मुझे यहाँ पे माइनस साइन एक लगाना पड़ेगा ताकि वो दूसरा माइनस साइन आके फिर पॉजिटिव हो जाए। तो आर है वो ये होगा sigma one minus sigma two by two. अब यहाँ पे सिग्मा टू की वैल्यू मैं नेगेटिव रखूंगी तो ये दोनों ऐड होके बाई टू रेडियस आ जाएगा। दूसरा है ओ पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स। अब मुझे इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट पता है और ये डिस्टेंस पता है, तो ओ पॉइंट के कोऑर्डिनेट मैं निकाल सकती हूँ। शियर स्ट्रेस वाला तो जीरो है ही, और ये जो एक्स एक्सिस वाला कोऑर्डिनेट है ये आ जाएगा सिग्मा वन में से मैंने इस आर जितनी डिस्टेंस घटा दी, तो sigma one minus sigma one minus sigma two by two, तो ये आ गया है sigma one plus sigma two by two. तो ये तो यहाँ पर इसके ओ पॉइंट के कोऑर्डिनेट आ गए सिग्मा टू बाई टू, और ये यहाँ पर रेडियस आ गई। तो अब आप इसको प्लॉट करके इजीली सोल्व कर सकते हो। नेक्स्ट है जो सबसे कॉम्प्लिकेटेड प्रॉब्लम मानी जाती है कि नॉर्मल स्ट्रेस भी आ रहा है, शियर स्ट्रेस भी आ रहा है। तो यहाँ पर नेक्स्ट पेज पे जाने से पहले हम कुछ साइन कन्वेंशन और शियर स्ट्रेस को समझते हैं एक बार। साइन कन्वेंशन से पहले हम समझते हैं शियर स्ट्रेस को। जैसे कि ये कोई ऑब्जेक्ट है जहां पर मैंने आपको शियर स्ट्रेस एक्सप्लेन किया था, मैंने बताया था कि मैं इस तरीके से अगर फोर्स लगा रही हूँ तो वो शियर स्ट्रेस है, उसके कारण जो स्ट्रेस आ रहा है वो शियर स्ट्रेस है। बट आप सोचो कि अगर ये नीचे से किसी फ्रिक्शनलेस सरफेस पे अगर रखा हुआ है तो अगर मैं ऐसे फोर्स लगाऊं तो ये आगे ही चला जाएगा, शियर स्ट्रेस आएगा ही नहीं उसमें। तो शियर स्ट्रेस कहीं पर आ रहा है या इस तरीके से डिफ्लेक्ट हो रहा है क्योंकि नीचे मेरा यहाँ पर हाथ जो इसको सपोर्ट कर रहा है वो इसको फ्रिक्शन दे रहा है, वो इसको आगे इस फोर्स के कारण नहीं मूव करने दे रहा है और इसको यहीं पर रोक रहा है। ये यहीं पर रोक रहा है तो क्या होगा, ये तो ऐसे फोर्स लगा रहा है और नीचे वाला हाथ है वो इस पे ऐसे फोर्स लगा रहा है, ये ऐसे लगा रहा है और नीचे वाला हाथ है वो इस तरीके से लगा रहा है, तभी तो ये रुक रहा है इसका मूवमेंट। अब ये तो हुआ कि इधर से इस तरीके से, इधर से इस तरीके से। अब मैं अगर यहाँ पर कोई पॉइंट लूं, सेंटर पॉइंट, उसके अबाउट देखूं कि ये दोनों फोर्स हैं, ये इसको किस डायरेक्शन में रोटेट करना चाह रहे हैं। आपको दिख रहा होगा कि ये दोनों फोर्स इसको इस तरीके से क्लॉकवाइज रोटेट करना चाह रहे हैं, इस, इस तरीके से रोटेट करना चाह रहे हैं क्लॉकवाइज। अब अगर दूसरा मैं केस लूं कि ये फोर्स इस तरीके से लग रहा है और ये ऐसे लग रहा है, तो इसको एंटी क्लॉकवाइज रोटेट करना चाह रहे हैं। अब अगर दूसरा कोई रेजिस्टिंग फोर्स नहीं होता तो ये शियर फोर्स के कारण स्लाइड तो नहीं करेगा, क्योंकि ऊपर वाला फोर्स है, इसको रेजिस्ट करने के लिए नीचे वाला फोर्स लग रहा है। बट प्रॉब्लम क्या है कि ये रोटेट कर जाता, तो ये रोटेट नहीं कर रहा है, ये इक्विलिब्रियम में है, स्टेबल है। तो ये तब हो पा रहा है क्योंकि यहाँ पर जो फोर्स लग रहा है इसके एक कॉम्प्लीमेंट्री शियर स्ट्रेस यहाँ पर भी आ रहा है। यहाँ पर ऐसे लग रहा है तो यहाँ पर उसका अपोजिट लग रहा है। इसको हम आप पेपर में समझते हैं।
जैसे कि ये है कोई ऑब्जेक्ट, इस तरीके से ये कोई ऑब्जेक्ट है, तो यहाँ पर ऊपर वाले में इस तरीके से आपने लगाया है शियर फोर्स, तो इसका एक रेजिस्टेंस, एक शियर फोर्स नीचे से भी लगेगा तभी ये स्टेबल है, नहीं तो ये स्लाइड कर जाता। बट इस अभी भी ये इक्विलिब्रियम में नहीं है, क्योंकि ये वाला शियर फोर्स और ये वाला शियर फोर्स दोनों ही इसको इस पॉइंट के अबाउट क्लॉकवाइज रोटेशन दे रहे हैं। तो अगर कोई रेजिस्टिंग फोर्स नहीं होता तो ये रोटेट कर जाता, जो कि यहाँ पर नहीं हो रहा है। तो इसको आसपास से रेजिस्टेंस मिल रहा है जो दूसरा इसके आसपास जो मटेरियल है उससे, और ये है ये क्लॉकवाइज रोटेशन दे रहा है, और जो दूसरा शीयर स्ट्रेस है वो इसको एंटी क्लॉकवाइज रोटेशन दे रहा है, वो इस तरीके से एक्ट करेगा। अब मैं कलर से डिफ्रेंशिएट करते हैं। ये ब्लू कलर में जो शीयर स्ट्रेस शो कर रही हूँ आपको, ये वाला, ये इसको कैसे रोटेट कर रहा है, ये इसको एंटी क्लॉकवाइज रोटेट कर रहा है। जो रेड कलर में हमने शो किया हुआ है शियर स्ट्रेस, ये वाला, ये इसको कैसे रोटेट कर रहा है, ये इसको क्लॉकवाइज रोटेट कर रहा है। तो ये रोटेट भी नहीं हो पा रहा है और स्लाइड भी नहीं कर रहा है। तो जहां पर भी शियर स्ट्रेस एक्ट करेगा वो इसी तरीके से करेगा कि अपोजिट फेसेस पे जो शियर स्ट्रेस है वो इसको एक डायरेक्शन में रोटेट दे, रोटेशन दे रहा है, और उसके परपेंडिकुलर वाला जो है वो दूसरी डायरेक्शन में रोटेशन दे रहा है, और ये इक्विलिब्रियम में है। अब यहाँ पर साइन कन्वेंशन आप अपने अकॉर्डिंग कुछ भी ले सकते हो, बट हमने थ्रू आउट सेम रहे इसलिए इस तरीके से किया है कि जो शियर क्लॉकवाइज रोटेशन दे रहा है उसको पॉजिटिव लेंगे, एंटी क्लॉकवाइज वाले को नेगेटिव लेंगे। जैसे कि ये जो रेड कलर वाला शियर स्ट्रेस मैं यहाँ पर शो कर रही हूँ, ये है, ये क्लॉकवाइज रोटेशन दे रहा है तो इसको पॉजिटिव लेंगे। तो मोर सर्किल में हम इसको ऊपर प्लॉट करेंगे, एक्स एक्सिस के ऊपर पॉजिटिव होगा। और ये वाला जो एंटी क्लॉकवाइज दे रहा है, जो ब्लू कलर में मैंने शियर स्ट्रेस शो किया हुआ है, ये वाला, ये एंटी क्लॉकवाइज दे रहा है तो इसको हम नीचे प्लॉट करेंगे। तो ये हो गया साइन कन्वेंशन। थीटा है वो अगर एंटी क्लॉकवाइज है तो उसको हम पॉजिटिव लेंगे। अब हम देखते हैं कि कैसे हम मोर सर्कल प्लॉट कर सकते हैं किसी प्लेन पर जिसमें शियर स्ट्रेस भी एक्ट कर रहा हो। अब ये आ गई हमारी प्रॉब्लम। इसमें क्या हो रहा है, सिग्मा एक्स एक्स पॉजिटिव होगा क्योंकि टेंसाइल है, सिग्मा वाई भी पॉजिटिव होगा क्योंकि टेंसाइल है। लेकिन इस वाले प्लेन पे, वर्टिकल वाले पे जो शियर स्ट्रेस एक्ट कर रहा है वो इसको करा रहा है एंटी क्लॉकवाइज रोटेशन, तो इसको हम नीचे प्लॉट करेंगे। और दूसरा जो है ये वाला जो वाई वाले प्लेन पे एक्ट कर रहा है, हॉरिजॉन्टल वाले प्लेन पे एक्ट कर रहा है, ऐसी होगी इसकी डायरेक्शन, जो हॉरिजॉन्टल वाले प्लेन पे एक्ट कर रहा है वो इसको रोटेशन दे रहा है क्लॉकवाइज, तो इसको हम यहाँ पर ऊपर प्लॉट करेंगे।
अब थोड़ा सा मॉडिफिकेशन है पिछली प्रॉब्लम से। पिछली प्रॉब्लम में क्या हो रहा था, इन वाले प्लेन्स पर कोई भी शियर स्ट्रेस था ही नहीं इन चारों पे। तो हम क्या कर रहे थे कि दो P1 और P2 को लोकेट कर रहे थे तो मोर सर्किल उनसे पास हो रहा था। उनसे पास क्यों हो रहा था? क्योंकि वो अब ऐसे पॉइंट्स थे जिन पर कोई शियर स्ट्रेस नहीं है, बट अब ऐसा नहीं होगा। अब उन पॉइंट्स पर शियर स्ट्रेस भी है तो हमें इसको भी कंसिडर करना पड़ेगा। उसके बाद हम दो पॉइंट मार्क करेंगे जिनसे मोर सर्कल पास होगा। अगेन इन दोनों का मिड पॉइंट ही सेंटर होगा। तो चेंजेस आएँगे वो सिर्फ रेडियस में आएँगे, डाया में आएँगे, सेंटर पहले के जैसा ही रहेगा। अब हम देखते हैं ये जो प्रॉब्लम है इसको हम इसको प्लॉट करते हैं। सबसे पहले तो नॉर्मल स्ट्रेसेस को कि ये सिग्मा एक्स है, सिग्मा एक्स है तो ये पॉजिटिव है, तो इसको यहाँ पर प्लॉट कर दिया। ये सिग्मा एक्स आ गया, ये सिग्मा एक्स आ गया, ब्लैक कलर यूज करते हैं, ये सिग्मा एक्स आ गया, ये कोऑर्डिनेट हो गया इसके सिग्मा एक्स जीरो, ये हो गया सिग्मा वाई जीरो। बट ये पॉइंट अभी मोर सर्किल पे है नहीं, क्योंकि हमारे जो प्लेन है उसमें शियर स्ट्रेस भी लग रहा है और हमने उसको कंसिडर नहीं किया है। तो अब हम क्या करेंगे, शियर स्ट्रेस को कंसिडर करेंगे। अभी तक तो पहले था उतना ही किया हमने, अब हम शियर स्ट्रेस को और कंसिडर कर लेंगे। तो हमारा जो मोर सर्किल पे जो पॉइंट आएगा वो ये पॉइंट ना होके इसके ऊपर एक पॉइंट आएगा। कितना ऊपर होगा? जितना इस प्लेन पर शियर स्ट्रेस लग रहा है। तो इस प्लेन पर शियर स्ट्रेस यहाँ पर टो एक्स वाई लग रहा है, तो इसके ऊपर हम एक वर्टिकल लाइन बना देंगे टो एक्स वाई जितने। ये हमने एक लाइन बना दी है, ये टो एक्स वाई है, इसकी लेंथ है, ये टो एक्स वाई है। इसी तरीके से ये पॉइंट यहाँ पर बना दिया और इस पर हमने टो एक्स वाई बना दिया। साइन हमने पहले समझ लिया है कि कैसे पॉजिटिव लेना है, नेगेटिव लेना है। अब क्या होगा, सेंटर तो मेरा पहले के जैसे इन दोनों का मिड पॉइंट ही है, बट मेरा मोर सर्किल ये ए पॉइंट है, ये बी पॉइंट है, इनसे पास होगा। पहले वो इन पॉइंट से पास हो रहा था जो सी डी मैं बना रही हूँ, पहले वो सी डी पॉइंट से पास हो रहा था क्योंकि ये पॉइंट्स मोर सर्किल पर थे, इन पर सी स्ट्रेस जीरो था तो। बट अब ये पॉइंट्स सर्किल पास होगा, ये ए और बी पॉइंट से पास होगा। तो थोड़ा सा हमने चेंज किया है कि हमने एक वर्टिकल लाइन उस पर प्लॉट करके पॉइंट को हमने ऊपर ट्रांसफर कर दिया बस, बस क्योंकि हमें सी स्ट्रेस को कंसिडर करना था। अब अगेन ये सेम प्रॉब्लम हो गई है, आप इस पे कुछ भी कैलकुलेट कर सकते हो। ये आपका माइनर प्रिंसिपल स्ट्रेस हो गया, ये मेजर प्रिंसिपल स्ट्रेस हो गया। तो सिंपल ज्योमेट्री लगा के आप कुछ भी कहीं पर भी मैग्नीट्यूड नॉर्मल स्ट्रेस का, शियर स्ट्रेस, मैक्सिमम, मिनिमम सब कुछ निकाल सकते हो। बट आप एक चीज का ध्यान रखें कि एनालिटिकल मेथड कहीं पर भी ना यूज करें। आगे मैंने जो भी क्वेश्चन सॉल्व किए हैं, थर्टी क्वेश्चन के अराउंड है, सब में मैंने सिर्फ और सिर्फ मोर सर्कल से सॉल्व किए हैं। तो आप भी अगर उतने क्वेश्चन से एक बार उससे सॉल्व करोगे तो आपकी कमांड बन जाएगी, फिर आपको वो इजी लगने लगेगा।
तो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चंस। तो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में दिए है कि कौन सा स्टेट ऑफ स्ट्रेस है जहां पर मोर सर्किल है उसकी रेडियस जीरो हो जाए। फॉर एग्जांपल P2 मेरा माइनर प्रिंसिपल स्ट्रेस है, P1 major principal stress है, तो ये मेरा P2 आएगा यहाँ पे, ये पॉइंट आएगा P1 आएगा, ये इसके कोऑर्डिनेट हो गए P1 0, इसके हो गए P2 0, और इस तरीके से जो सर्कल बनेगा वो होगा मोर सर्कल। अब क्वेश्चन में दिया है कि मोर सर्कल जीरो हो गया, उसकी रेडियस जीरो हो गई है, वो जस्ट पॉइंट बन गया है मोर सर्कल की जगह पे। तो ये कब होगा? जब P1 P2 एक ही पॉइंट पे लाई कर रहे हैं। P1 P2 एक ही पॉइंट पे लाई कर रहे हैं तो उनके बीच की डिस्टेंस है वो जीरो है, तो मोर सर्कल की रेडियस भी जीरो होगी। अब एक पॉइंट पे लाई कब करेंगे? जब आइडेंटिकल है जो डायरेक्ट स्ट्रेसेस है वो, और कोई शीयर स्ट्रेस आ नहीं रहा है, सी होगा। आगे हम ऐसी भी प्रॉब्लम देखेंगे जहां पर दोनों आइडेंटिकल हैं, P1 P2 तो सेम मैग्नीट्यूड है, डायरेक्शन भी सेम है, बट शियर स्ट्रेस आ रहा है, तो उस केस में मोर सर्कल जो बनेगा उसकी जीरो नहीं होगी रेडियस। इसका एग्जांपल हम आगे देखेंगे। क्वेश्चन नंबर सेकंड में दिया है कि प्रिंसिपल प्लेन है उस पर शियर स्ट्रेस क्या होगा। तो प्रिंसिपल प्लेन, प्लेन क्या होता है, जैसे ये मेरा major principal, minor principal plane है P2 principal stress है, और ये P1 major principal stress है। इन पॉइंट्स के कोऑर्डिनेट हो गए P1 0, P2 0, और इनको अगर इस तरीके से मैं सर्कल बनाती हूँ तो ये मोर सर्कल होगा। अब P1 और P2 दोनों पॉइंट्स हैं, ये एक्स एक्सिस पे ही आ रहे हैं, तो इनके लिए y कोऑर्डिनेट जीरो है इनका, ये जीरो जीरो है, तो इसलिए इन पे शियर स्ट्रेस भी जीरो होगा। क्योंकि मोर सर्कल की डेफिनेशन क्या कहती है कि मैं कोई भी पॉइंट लूँ, उस पॉइंट का एक्स कोऑर्डिनेट है ये डिनोट करता है नॉर्मल स्ट्रेस को, और वाई कोऑर्डिनेट है ये डिनोट करता है शियर स्ट्रेस को, तो यहाँ पर जीरो होगा। क्वेश्चन नंबर थर्ड में दिए है कि प्रिंसिपल प्लेन और प्लेन ऑफ मैक्सिमम शियर है उनके बीच का एंगल क्या होगा। तो जैसे कि मेरे P1 और P2 कोई प्रिंसिपल स्ट्रेसेस है, P2 minor principal stress है, तो प्रिंसिपल स्ट्रेस है तो इसके लिए शियर स्ट्रेस की वैल्यू जीरो होगी, तो यहाँ पर मैं इसको लोकेट करूंगी। इसके बाद P1 zero आ जाएगा यहाँ पर, ये मेजर प्रिंसिपल स्ट्रेस है। अब मैं मोर सर्किल प्लॉट करूंगी तो इनका बीच का पॉइंट सेंटर हो जाएगा और इस तरीके से ये मोर सर्किल बन जाएगा। अब कौन से पॉइंट्स ऐसे हैं जिनके लिए शियर स्ट्रेस की वैल्यू मैक्सिमम है? वो पॉइंट्स जिनकी वाई कोऑर्डिनेट जो है उसकी वैल्यू मैक्सिमम है वो होंगे ऐसे पॉइंट्स।
तो ये पॉइंट और ये पॉइंट, ये दोनों ऐसे पॉइंट्स हैं जिनके लिए शियर स्ट्रेस मैक्सिमम होगा। अब ये प्रिंसिपल प्लेन के साथ कितना एंगल बना रहे हैं, इस वाले पॉइंट की अगर बात करूँ तो इस पॉइंट को जो प्लेन रिप्रेजेंट कर रहा है वो प्रिंसिपल प्लेन के साथ में बनाएगा इस वाले एंगल का हाफ। यहाँ पे जो एंगल बन रहा है मोर सर्किल पे वो 90 डिग्री है, तो इसका हाफ 45 डिग्री का एंगल बनेगा मैक्सिमम शियर वाला जो प्लेन है उसके और प्रिंसिपल प्लेन के बीच में। एक दूसरा पॉइंट ये आ रहा है, इसके लिए अगर मैं एंगल देखूँ तो ये एंगल यहाँ पे आ रहा है 270, तो इसका हाफ हो जाएगा जो एंगल बनेगा उस प्लेन से के, के बीच में जो इस पॉइंट को डिनोट कर रहा है और मेजर प्रिंसिपल प्लेन है जो 135 डिग्री बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्थ में दिया है कि दो प्रिंसिपल स्ट्रेसेस हैं, उनका रेशियो वन बाई टू है, मिनिमम प्रिंसिपल स्ट्रेस है उसका और मैक्सिमम शियर स्ट्रेस का रेशियो क्या होगा। तो मैंने मान लिया कि एक सिग्मा है, दूसरा सिग्मा बाई टू है। अब सबसे पहले तो मैं मोर सर्किल बनाऊंगी, एक पॉइंट आ गया मेरा यहाँ पर sigma by two, zero coordinate हो गए इसके। दूसरा पॉइंट ये आ गया सिग्मा जीरो, एक पॉइंट ये हो गया, दूसरा पॉइंट ये हो गया। हम इनसे बीच में मिड पॉइंट को सेंटर लेते हुए इस तरीके से मोर सर्किल बना देंगे। अब इसमें शियर स्ट्रेस क्या होगा, मैक्सिमम शियर स्ट्रेस होगा जो इसका रेडियस है मोर सर्किल का। रेडियस क्या होगा इनके डाया का हाफ, डाया क्या होगा ये डिस्टेंस, तो ये सिग्मा बाई टू है, ये सिग्मा है, तो ये बीच की डिस्टेंस इनकी होगी सिग्मा बाई टू और ये वाली डिस्टेंस हो गई सिग्मा बाई फोर। अब सिग्मा बाई फोर यहाँ पर आ गया है मैक्सिमम शियर स्ट्रेस और मिनिमम प्रिंसिपल स्ट्रेस है सिग्मा बाई टू, तो इनका रेशियो टू आ जाएगा, सी होगा आंसर। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ में दिया है कि एक एलिमेंट है जो प्योर शीयरिंग स्ट्रेस 100 मेगापास्कल से सब्जेक्टेड है, तो मैक्सिमम नॉर्मल स्ट्रेस और मैक्सिमम शियर स्ट्रेस है वो उनकी वैल्यू क्या क्या होगी। तो फर्स्ट क्वेश्चन में मैंने बोला था कि हम ऐसा केस भी देखेंगे जहां पर प्रिंसिपल स्ट्रेसेस है वो आइडेंटिकल है, सेम है दोनों, और शियर स्ट्रेस भी एक्ट कर रहा है। अब यहाँ पर क्या है, एक मेंबर है जो subjected to pure shearing stress of 100 megapascal है, तो इस पॉइंट का नॉर्मल स्ट्रेस तो जीरो है और शियर स्ट्रेस 100 है। इसे नाइन्टी डिग्री पे जो दूसरा प्लेन होगा उसका नॉर्मल स्ट्रेस जीरो होगा, शियर स्ट्रेस है वो माइनस हंड्रेड होगा।
तो पहला वाला पॉइंट आ गया मेरा यहाँ पर, दूसरा वाला पॉइंट आ जाएगा यहाँ पर। और जैसे कि वो वाला केस था जिसमें नॉर्मल स्ट्रेस भी था और शियर स्ट्रेस भी था, तो उसमें हम क्या करते थे, इस पॉइंट को हम लोकेट कर देते थे, सिग्मा वन है ये यहाँ पर, और टो इसका शियर स्ट्रेस है, तो ये तो सिग्मा वन है और ये टो है, ये हम लोकेट कर देते। इसके बाद इसी तरीके से हम दूसरा पॉइंट ले लेते, जैसे ये पॉइंट ऐसा है कि ये तो सिग्मा टू है नॉर्मल वाला तो, और ये वाला है ये टो है, तो इनको हम एक स्ट्रेट लाइन से मिला के इस तरीके से मोर सर्किल बनाते थे। तो इसी का थोड़ा सिंप्लीफाइड वर्जन ये हो जाएगा कि ये दोनों पॉइंट्स हैं, ये दोनों वर्टिकल लाइन है, ये एक ही पॉइंट पे आ गई हैं अब। तो हमें क्या करना है, इन दोनों पॉइंट्स को कनेक्ट करना है, इस पॉइंट और इस पॉइंट को जोड़ना होता है। अब इसके कॉरस्पॉन्डिंग हमारे ये पॉइंट है और ये पॉइंट है, तो हम इनको स्ट्रेट लाइन से जोड़ेंगे तो ये वाली लाइन आ जाएगी और हमारा मोर सर्किल कुछ इस तरीके से बनेगा। अब मेजर डिफरेंस क्या आया है कि ये वाली लाइन और ये वाली लाइन ये ऊपर नीचे ही आ गई हैं। अब इसमें आप कोई सा भी स्ट्रेस निकाल सकते हो, एक उसमें प्रिंसिपल स्ट्रेस आ जाएगा, अगर ये हंड्रेड है इसकी रेडियस तो ये आ जाएगा माइनस हंड्रेड ज़ीरो, ये आ जाएगा प्लस हंड्रेड ज़ीरो। क्वेश्चन में पूछा है मैक्सिमम शियर स्ट्रेस, वो हो जाएगा हंड्रेड और मैक्सिमम नॉर्मल स्ट्रेस भी हो जाएगा हंड्रेड, डी आ जाएगा आंसर। क्वेश्चन नंबर सिक्स में दिए है कि एक बार है जो कि एक्सियली लोडेड है और उसमें नॉर्मल स्ट्रेस है वो हंड्रेड मेगापास्कल है, वैल्यू ऑफ शियर स्ट्रेस क्या होगा। ऐसे है एक बार, ये इधर लग रहा है हंड्रेड मेगापास्कल का स्ट्रेस, टेंसाइल स्ट्रेस है, ये लग रहा है। यहाँ पर कोई दिया नहीं है, इस पॉइंट पर कोई भी लोडिंग नहीं दी गई है, तो यहाँ पर कोई स्ट्रेस नहीं लग रहा है। तो अब हम इसके लिए मोर सर्किल बनाएंगे। तो एक तो हो गया प्लेन ये जिसके कोऑर्डिनेट्स हैं हंड्रेड और ज़ीरो, क्योंकि यहाँ पर नॉर्मल स्ट्रेस ही एक्ट कर रहा है सिर्फ, तो इसके कोऑर्डिनेट, कोऑर्डिनेट हो गए हंड्रेड और ज़ीरो। दूसरा होगा इस प्लेन के कॉरस्पॉन्डिंग, यहाँ पर शियर स्ट्रेस भी ज़ीरो है और नॉर्मल स्ट्रेस भी ज़ीरो है, तो ये ओरिजिन ही आ जाएगा यहाँ पर। एक पॉइंट ये ओरिजिन आ गया, एक ये आ गया। अब ये डाया है, इनके बीच का पॉइंट सेंटर हो जाएगा और इसको हम रेडियस लेते हुए, इस डिस्टेंस को रेडियस लेते हुए मोर सर्किल प्लॉट कर देंगे इस तरीके से। हमसे क्या पूछा गया, वैल्यू ऑफ शियर स्ट्रेस, तो ये वाली वैल्यू है शियर स्ट्रेस की।
ये टोटल हंड्रेड है डिस्टेंस यहाँ से यहाँ तक की, इसका डाया हंड्रेड है तो रेडियस फिफ्टी होगी, ए आएगा आंसर। क्वेश्चन नंबर सेवन्थ में दिया है कि एक गिवन प्लेन है, उसमें शियर स्ट्रेस है तो ऑटोमेटिकली अकम्पनीड होगा by balancing a shear stress of equal magnitude in a parallel और परपेंडिकुलर डायरेक्शन। लैंग्वेज समझते हैं क्वेश्चन की कि ये एक कोई ऑब्जेक्ट है, इस पर अगर इस तरीके से स्ट्रेस लग रहा है तो इनके नॉर्म परपेंडिकुलर वाला जो प्लेन है उसमें इसका अपोजिट शियर स्ट्रेस आएगा। ये जो ब्लैक में मैंने एरो शो किए हुए हैं ये वाले शियर स्ट्रेस है, ये एंटी क्लॉकवाइज रोटेट करना चाह रहा है इस ऑब्जेक्ट को, और जो रेड वाला है वो इसको क्लॉकवाइज रोटेट करना चाह रहा है। तो हमेशा शियर स्ट्रेस होगा तो इसी तरीके से होगा, और होना भी चाहिए। अगर सिर्फ यही लग रहा होता, दोनों ये दो ही एग्जिस्ट कर रहे होते तब तो रोटेट ही हो जाता, वो रोटेट नहीं हो रहा है, वो इक्विलिब्रियम में है, इट मीन्स कुछ कॉम्प्लीमेंट्री स्ट्रेसेस आ रहे हैं वहां पर। तो ये कितने उसमें होते हैं, परपेंडिकुलर होते हैं। ये जो था शियर स्ट्रेस एक्ट कर रहा था, इसके परपेंडिकुलर ये वाला एक्ट कर रहा है, बी होगा। क्वेश्चन नंबर एट्थ में दिया है कि प्लेन है जो मैक्सिमम शियर स्ट्रेस कैरी कर रहा है और मैक्सिमम डायरेक्ट स्ट्रेस कैरी कर रहा है, इनके बीच का एंगल क्या होगा। तो अगर सिंपल हम एक केस लेते हैं, ये P1, P2 है, ये P1 है, तो ये वाले प्लेन तो वो हो गया जो मैक्सिमम शियर स्ट्रेस कैरी कर रहा है, सॉरी मैक्सिमम नॉर्मल स्ट्रेस कैरी कर रहा है, और ये वाला पॉइंट वो है जो कि मैक्सिमम शियर स्ट्रेस कैरी कर रहा है। तो इन दोनों पॉइंट्स के बीच में सेंटर पे कितना एंगल बना रहे हैं दोनों पॉइंट्स बना रहे हैं 90 डिग्री का, तो इनके बीच में जो एक्चुअल में एंगल होगा वो 45 डिग्री का होगा, क्योंकि दो प्लेन्स के बीच का एंगल अगर थीटा है तो मोर सर्किल में उनके बीच का एंगल जो होगा, जो पॉइंट्स उनको रिप्रेजेंट कर रहे हैं उनको सेंटर पे अगर हम एंगल चेक करें तो उनके बीच का एंगल आएगा वो टू थीटा आएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ में दिया है कि मैक्सिमम स्ट्रेस किसके इक्वल होगा। तो फिर से हम और सर्किल प्लॉट कर लेते हैं, ये P2 है, ये P1 है। किसी को ये भी डाउट हो सकता है कि हम इसी टाइप का क्यों कर रहे हैं, अनलाइक वाला क्यों नहीं कर रहे हैं, तो आप वो भी कर सकते हो। इस टाइप के जो भी थ्योरेटिकल क्वेश्चंस हैं उनका आंसर सेम आएगा, बट ये ज़्यादा सिंपल है और इजी है और ज़्यादा फ्रीक्वेंटली आपने प्रैक्टिस की हुई है होगी इसकी, तो इससे ही कर लेते हैं। तो maximum stress stress will be equal to, अब इस तरीके से अगर ये कोई स्ट्रेस है तो ये मोर सर्किल बनेगा और मैक्सिमम शियर स्ट्रेस है वो ये होगा। अब ये मैक्सिमम शियर स्ट्रेस किसके इक्वल होगा, ये पॉइंट P2 है, ये P1 है, इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट क्या होंगे, P1 plus P two by two. ये कैसे आया ये आप खुद निकाल सकते हो। बेसिकली ये तो पॉइंट है P2 zero, और इन दोनों के बीच की ये डिस्टेंस है जो P2 zero से कितना आगे होगा ये ओ सेंटर, ये आगे होगा P1 one minus P two by two, ये P1 है, ये P2 है, इन दोनों का मैं डिफरेंस कर दूं तो मेरा ये डाया आ जाएगा और इसको टू से डिवाइड कर दूं तो रेडियस आ जाएगी। तो ओ पॉइंट के कोऑर्डिनेट होंगे P2 प्लस इस रेडियस जितनी डिस्टेंस, तो ये आ गया P1 plus P two by two. तो ये कोऑर्डिनेट होते हैं सेंटर पॉइंट जो, और y वाला तो यहाँ पर जीरो ही आ जाएगा। अब मैक्सिमम शियर स्ट्रेस क्या होगा? मैक्सिमम शियर स्ट्रेस होगा P1 one minus P two by two, क्योंकि P1 one minus P two ये वाली डिस्टेंस है, इसका हाफ रेडियस होगा। तो one half of the algebraic difference of maximum and minimum stresses at that point. B में दिया intensity of shear stress acting on the major principal plane, तो मेजर प्रिंसिपल प्लेन तो होता ही नहीं है कोई शियर स्ट्रेस उस पर। The shear stress acting on the planes in the direction of two principal directions, ये भी आ, कोई क्लियर स्टेटमेंट नहीं हुआ। क्वेश्चन नंबर टेंथ में दिया है कि एक मेंबर है वो सब्जेक्टेड है एक्सियल टेंसाइल लोड से, तो ग्रेटेस्ट नॉर्मल स्ट्रेस है वो किसके इक्वल होगा? किसके टर्म में पूछा है? शियर स्ट्रेस की टर्म में पूछा है। इस वाले केस का मोर सर्किल हम पहले भी बना चुके हैं, सिर्फ एक्सियल लोड लग रहा है तो इस वाले प्लेन पे तो कोई शियर स्ट्रेस है नहीं, तो यहाँ पर हो जाएगा जीरो जीरो, यहाँ पर हो जाएगा अगर ये सिग्मा आ रहा है तो सिग्मा जीरो, और इस तरीके से बनेगा मोर सर्किल। और इसमें जो स्ट्रेस आएगा शियर स्ट्रेस वो क्या होगा, ये वाली वैल्यू जो कि सिग्मा बाई टू होगा। तो हम कह सकते हैं कि मैक्सिमम नॉर्मल स्ट्रेस ये जो है ये ट्वाइस होगा शियर स्ट्रेस का, सी आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ में दिया है कि प्रिंसिपल स्ट्रेसेस किसी एक पॉइंट पर P1 और P2 है, तो रिजल्टेंट स्ट्रेस क्या होगा? तो इसको भी हम मोर सर्किल से करते हैं। P1 ग्रेटर देन है P2 और लाइक स्ट्रेसेस इन दोनों कुछ क्वेश्चन में नहीं दिया है, तो आप मानोगे कि सेम साइन है उनका, दोनों या तो टेंसाइल है या कंप्रेसिव है, और मोस्टली हम टेंसाइल ही लेते हैं अगर कुछ नहीं दिया गया है तो। तो ये इस तरीके से सर्कल बनेगा, ये होगा P1, हाँ P2, ये होगा P1। हमसे पूछा गया है कि मैक्सिमम शियर स्ट्रेस जो प्लेन कैरी कर रहा है उस पर रिजल्टेंट स्ट्रेस क्या है। मैक्सिमम शियर स्ट्रेस जो प्लेन कैरी कर रहा है वो होता है ये वाला प्लेन, इस पर हमें रिजल्टेंट स्ट्रेस पूछा है, अभी तक हम इस पर सिर्फ शियर स्ट्रेस ही निकाल रहे थे। तो क्या होगा, सबसे पहले तो हम ये निकाल लेते हैं ओरिजिन कहाँ पे होगा। ओरिजिन होगा P one plus P two by two पे, ये पिछले क्वेश्चन में करके आए हैं हम कि P one plus P two by two कैसे आया। अब ये वाला जो पॉइंट है इस पर रिजल्टेंट क्या होगा, ये जो नॉर्मल स्ट्रेस आ रहा है और ये जो शियर स्ट्रेस आ रहा है इनका स्क्वायर करके हम रूट ले लेंगे, क्योंकि ये आएगा रिजल्टेंट तो, और ये किसके इक्वल आएगा, टो का स्क्वायर प्लस सिग्मा एन का स्क्वायर और इसका रूट। ठीक है, अब यहाँ पर सिग्मा एन क्या है मेरा, सिग्मा एन तो है P one plus P two by two, और टो क्या है, डाया क्या है इसका, ये, ये डिस्टेंस किसके इक्वल होगी, P one minus P two के, और इसका हाफ रेडियस होगा जो कि टो के इक्वल होगा, तो रेडियस हो जाएगा P one minus P two by two, तो ये P one minus P two by two. अब यहाँ पर हम रखेंगे इस इक्वेशन में P one plus P two by two का square plus P one minus P two by two का स्क्वायर और इनका रूट। अब यहाँ पर P one square P one square की टर्म दो बार आएगी, ऐड हो जाएगी, पी टू की भी दो बार आएगी, ऐड हो जाएगी। पी वन पी टू वाली इसमें पॉजिटिव आएगी, इस वाले में पॉजिटिव आएगी पी वन पी टू, जो two P one P two की टर्म आएगी इसमें नेगेटिव आएगी, तो कैंसिल हो जाएँगे। यहाँ पे टू का स्क्वायर फोर आएगा, यहाँ पर भी फोर आएगा, तो हम ऐसे लिख देते हैं इसको, और ये आ जाएगा P one square plus P two square divided by two और इसका स्क्वायर रूट, तो बी आ जाएगा आंसर। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ में दिया है कि एक स्ट्रैंड बॉडी है जिसमें दो equal, unequal unlike principal stresses हैं पी वन और पी टू, तो मैक्सिमम शियर स्ट्रेस क्या होगा। अब यहाँ पर मोर सर्किल कुछ डिफरेंट बनेगा जो अभी तक हम बना रहे थे उससे। पी वन है वो ये है, पी टू है वो ये है, और हमसे क्या पूछा गया है, मैक्सिमम स्ट्रेस क्या होगा। अब पी टू नेगेटिव है, पी वन पॉजिटिव है यहाँ पर, और मोर सर्किल बनेगा वो कुछ इस तरीके से बनेगा, बट इसमें ये वाला पॉइंट सेंटर होगा और ये रेडियस होगा, तो ये वाला टॉप पॉइंट होगा इसमें, ये ऐसा पॉइंट होगा जिसके लिए शियर स्ट्रेस मैक्सिमम है। और इसको कुछ नाम दे देते हैं, ए दे देते हैं, चलो ए पॉइंट ऐसा है जिसके लिए शियर स्ट्रेस मैक्सिमम है, जिसकी वाई कोऑर्डिनेट जो है वो मैक्सिमम है।
अब इसका डाया क्या होगा, उसका हाफ रेडियस होगा और वही शियर स्ट्रेस होगा। डाया क्या हो जाएगा, P one minus P two by two. Minus क्यों कर रही हूँ मैं, क्योंकि एल्जेब्रिकली सम करना है मुझे, दोनों को जोड़ना ही है। फॉर एग्जाम्पल ये मेरा फोर है, ये थ्री है, तो डाया मेरा सेवन होगा इसका, जबकि पी टू मेरा माइनस है। तो अगर मैं ये माइनस साइन नहीं लगाऊँगी यहाँ पर तब तो क्या होगा, ये डिडक्ट कर दूँगी, मुझे तो जोड़ना है दोनों को, तो इसलिए माइनस साइन यहाँ पे लगाया है ताकि एक माइनस साइन पी टू से आएगा और दोनों ऐड होके डिवाइड कर, करके रेडियस आ जाएगी हमारे पास। तो इसमें सी आ जाएगा आंसर। क्वेश्चन नंबर थर्टीन में दिए है कि मोर सर्किल है उसमें शियर स्ट्रेसेस है, वो दो ऐसे प्लेन जो कि राइट एंगल पे है तो उन पर शियर स्ट्रेसेस किस तरीके से होंगे, सेम होंगे, डिफरेंट होंगे, मैग्नीट्यूड सेम होगा, किस कैसे रिलेटेड होंगे एक दूसरे से। तो अगेन मैं सबसे सिंपल वाला हमारा जो शियर स्ट्रेस डायग्राम है वो बना लेती हूँ। ये P2 है, ये P1 है। अब एक कोई पॉइंट मैंने ले लिया है, ये ये कोई पॉइंट है, इस पर ये सेंटर है ओ, और ये पॉइंट है, तो ये इस पर शियर स्ट्रेस एक्ट कर रहा है। अब इससे राइट एंगल पे, इससे 90 डिग्री पे कोई दूसरा प्लेन है, मुझे उसका शियर स्ट्रेस चाहिए, तो मैं यहाँ पर मोर सर्किल में 90 का ट्वाइस 180 डिग्री लूँगी। तो इससे 180 डिग्री पर इधर, तो इससे 180 डिग्री पर कौन सा पॉइंट आएगा, ये वाला पॉइंट, जिसके लिए टो का मैग्नीट्यूड तो सेम रहेगा। ये थोड़ा सा डायग्राम डिस्प्रोपोर्शनेट दिख रहा है आपको, बट कुछ ऐसा है कि ये पॉइंट है, रेड से मार्क करते हैं, ये पॉइंट है, इसका टो है, तो इसके नीचे वाले पॉइंट का भी तो टो होगा shear stress, but sign different होगा, एक पॉजिटिव आ रहा है, एक नेगेटिव आ रहा है। तो यहाँ पर ए हो जाएगा numerically equal but of opposite sign. Question number fourteen में दिया है कि रेडियस ऑफ मोर सर्किल क्या होगा अगर एक पार्टिकल है वो सब्जेक्टेड है प्योर शीयर से। तो प्योर शीयर वाले केस का हमने बनाया था शीयर जो मोर डायग्राम है, मोर सर्कल डायग्राम है, तो उसमें क्या होगा, इस तरीके से होगा, ऐसे उसमें शियर स्ट्रेस एक्ट कर रहा है, ये वाला है ये क्लॉकवाइज रोटेट करना चाह रहा है, ये वाला एंटी क्लॉकवाइज रोटेट करना चाह रहा है, और इस वाले प्लेन पे नॉर्मल स्ट्रेस जीरो है, एक शियर स्ट्रेस लग रहा है, इस वाले प्लेन पर भी एक नॉर्मल स्ट्रेस, एक जीरो है नॉर्मल स्ट्रेस और एक शियर स्ट्रेस लग रहा है। तो इस वाले प्लेन को मैं मार्क करूँगी यहाँ पर, तो ये वाला पॉइंट आएगा कुछ यहाँ पर, मतलब दोनों में एक पॉजिटिव आएगा शियर स्ट्रेस, एक का नेगेटिव आएगा, और नॉर्मल स्ट्रेस दोनों के लिए जीरो है, तो एक्स कोऑर्डिनेट तो दोनों के लिए जीरो हो जाएगा, तो दोनों ही वाई एक्सिस पे आएँगे पॉइंट्स, और क्या होगा, शियर स्ट्रेस एक का पॉजिटिव है, दूसरे का नेगेटिव है, तो एक पॉइंट यहाँ पर आ जाएगा, एक यहाँ पर आ जाएगा। तो इस तरीके से मोर सर्किल बनेगा अब हमारा। इस तरीके से मोर सर्किल अगर बन रहा है तो हमसे क्या पूछा है, प्योर शियर से सब्जेक्टेड है तो रेडियस क्या होगा? तो ये टो है और यही रेडियस हो जाएगा, तो यहाँ पर बी आ जाएगा आंसर। क्वेश्चन नंबर 15 में दिया है कि कोई बॉडी है उस पर दो अनलाइक प्रिंसिपल स्ट्रेसेस हैं तो मैक्सिमम शियर स्ट्रेस क्या होगा। फिर से हम डायग्राम बनाते हैं। ये सिग्मा है मेरा और ये माइनस सिग्मा है और ये दोनों प्रिंसिपल प्लेन्स हैं, तो इन दोनों पर शियर स्ट्रेस कुछ होगा नहीं। तो मेरा मोर सर्किल है वो कुछ इस तरीके से बन जाएगा। ये बन गया मोर सर्कल। इस मोर सर्कल में अब मेरे से पूछा गया है मैक्सिमम शियर स्ट्रेस, तो ये भी सिग्मा है, ये भी सिग्मा है, ये भी सिग्मा होगा, ये भी सिग्मा होगा, तो मैक्सिमम शियर स्ट्रेस भी सिग्मा होगा, मैक्सिमम नॉर्मल स्ट्रेस भी सिग्मा होगा। तो सिग्मा कैसे मिलेगा मुझे? Half the sum of magnitude of principal stresses. Magnitude क्यों यहाँ पर मेंशन किया है? क्योंकि अपोजिट साइन के हैं। अगर मैग्नीट्यूड नहीं लिखा होता, सिर्फ ऐसा होता half the sum of principal stresses, तो प्रिंसिपल स्ट्रेसेस का सम तो जीरो ही हो रहा है क्योंकि एक प्लस सिग्मा है एक माइनस सिग्मा है, तो बी होगा यहाँ पर। अच्छा क्वेश्चन है, आरपीएससी के लेक्चर के एग्जाम में पूछा हुआ है। क्वेश्चन नंबर 16 में दिया है कि एक टू डायमेंशनल स्ट्रेस सिस्टम है जिसमें एफ एक्स की वैल्यू 120 है, एफ वाई 40 है और शियर स्ट्रेस है वो 30 है। हमसे पूछा है कि अगर गिवन स्केल है 1 centimetre is equal to 10 newton per M M square की, तो रेडियस क्या होगी मोर सर्किल की सेंटीमीटर में। तो पहले तो ये जो स्ट्रेसेस हैं ये पॉजिटिव दिए हैं तो हम टेंसाइल स्ट्रेसेस मानेंगे इनको, क्योंकि हम टेंसाइल स्ट्रेसेस को पॉजिटिव लेते हैं। तो ये 120 हो गया, ये 120 इन फेसेस पे लग रहा है और ऊपर नीचे वाले में 40 का टेंसाइल स्ट्रेसेस लग रहा है। इसके अलावा यहाँ पर शियर स्ट्रेस भी आ रहा है। अब शियर स्ट्रेस जहां पर भी एक्ट कर रहा होगा इस तरीके से करेगा कि ये यहाँ पर दो अपोजिट फेसेस में अगर हम इन वालों को देखें तो इस पॉइंट के अबाउट ये इसको एंटी क्लॉकवाइज रोटेट कर रहा है। तो दो अपोजिट फेस है उन पर इस तरीके से हम ये डिनोट करेंगे और ये कंबाइंड शियर स्ट्रेस आ रहा है यहाँ पर 30 न्यूटन पर एम स्क्वायर का, और सेम इसी तरीके से दूसरे वाले फेस पे आएगा इसके अपोजिट साइन का, क्योंकि तभी इक्विलिब्रियम में रहेगा। अगर दोनों में ही क्लॉकवाइज आ गया है तब तो फिर वो रोटेट कर जाएगा क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। तो इस वाले फेस में यहाँ पर आएगा इसके अपोजिट जो कि रोटेट कर रहा है क्लॉकवाइज। अब शियर स्ट्रेस में जैसे मैंने स्टार्टिंग में बताया कि क्लॉकवाइज जो शियर स्ट्रेस आ रहा है उसको हम पॉजिटिव लेंगे और एंटी क्लॉकवाइज आ रहा है उसको हम नेगेटिव लेंगे। अब हम ड्रॉ करते हैं शियर स्ट्रेस डायग्राम।
ये पॉइंट है 40 और इसमें शियर स्ट्रेस आ रहा है 30, तो 40 तो ये है और ये वाला है 120। अब 40 तो ये यहाँ पर नॉर्मल स्ट्रेस है और 30 शियर स्ट्रेस है, तो ये पॉइंट कहाँ पर आ जाएगा, यहाँ पर ऊपर ये पॉइंट आ गया। ये डिस्टेंस, ये डिस्टेंस 40 है और ये वाली डिस्टेंस है 30 है। 40 वाले में ये शियर स्ट्रेस आ रहा है इस तरीके से, तो ये क्लॉकवाइज रोटेट कर रहा है, तो हमने इसको ऊपर प्लॉट कर दिया। 120 वाला जो पॉइंट है इस पर शियर स्ट्रेस आ रहा है नेगेटिव, क्योंकि इस पॉइंट के अबाउट ये वाला शियर स्ट्रेस है, इसको एंटी क्लॉकवाइज रोटेट कर रहा है और एंटी क्लॉकवाइज को हम नेगेटिव लेते हैं। तो यहाँ पर ये आ गया 30 का, ये 40 है, ये 120 है, बीच की इनकी डिस्टेंस आ गई 80। सेंटर यहाँ पर बीच पर आ जाए, बीच में आ जाएगा यहाँ पर, तो सेंटर आएगा यहाँ से 40 है, 80 का हाफ ऐड करेंगे तो 80 पर सेंटर आ जाएगा। मिड में आना चाहिए 40 और 120 के, तो 40, इन दोनों का डिफरेंस भी 40 है, इनका भी 40 है। ये सेंटर यहाँ पर आ गया। अब ये दो जो पॉइंट्स हैं, ये वाला पॉइंट और ये वाला पॉइंट, हम इनको एक स्ट्रेट लाइन से मिलाते हैं इस तरीके से, ये सेंटर से पास हो। और अब इस डिस्टेंस को रेडियस लेते हुए हम एक सर्किल बनाएँगे, वो मोर सर्कल होगा। तो सर्किल कुछ इस तरीके से बनेगा। अब हमसे पूछी गई रेडियस, तो रेडियस निकालने के लिए मुझे ये वाली डिस्टेंस पता है 40 है, ये वाली डिस्टेंस पता है 30 है, तो ये वाली डिस्टेंस जो, अ, पाइथागोरस थ्योरम है उससे ये डिस्टेंस जो इसकी रेडियस के इक्वल है, ये वाली, ये आ जाएगी 40 का स्क्वायर प्लस 30 का स्क्वायर, इसका रूट, तो ये 50 आ जाएगी। तो मोर सर्किल की रेडियस आ रही है वो 50 आ रही है, तो 10 न्यूटन पर M M square is equal to 1 centimetre है, तो 50 है वो 5 सेंटीमीटर के इक्वल होगा। और इसमें यहाँ पर ऐसा भी हो सकता था कि आप इस 30 को नीचे ले लो, इसको ऊपर ले लो, क्योंकि ये 30 यहाँ पे दिया है तो इसमें साइन तो दिया नहीं है और इनमें फर्क नहीं पड़ता इस चीज का कि आप क्लॉकवाइज को पॉजिटिव ले रहे हो, एंटी क्लॉकवाइज को पॉजिटिव ले रहे हो, एंड रिजल्ट है वो सेम ही रहता है, बट सेम साइन कन्वेंशन आप, कन्वेंशन आपको रखना पड़ेगा। एंटी क्लॉकवाइज को पॉजिटिव ले रहे हो तो थ्रू आउट पॉजिटिव लो, नेगेटिव ले रहे हो तो नेगेटिव लो। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन में दिया है कि Mohr circle of stress system है, उसमें रेडियस है 20, माइनर प्रिंसिपल टेंसाइल स्ट्रेस है 10, तो मेजर प्रिंसिपल स्ट्रेस क्या होगा? तो सबसे कॉमन वाला जो होता है मोर सर्कल वो हम प्लॉट कर लेते हैं। ये P2 है, ये P1 है जो कि हमें निकालना है, ये P1 है, P1 0 इसके कोऑर्डिनेट हो गए, इसके P2 0 हो गए, इनके बीच में कहीं पर आएगा सेंटर।
अब इसमें दिया है कि मोर सर्किल की रेडियस 20 है, मतलब ये वाली डिस्टेंस 20 है, तो ये वाले भी 20 होगी क्योंकि सेंटर तो P1 P2 के बीच में होता है। हमसे पूछा है P1 की वैल्यू, तो ये वाली डिस्टेंस तो है 10, ये 10 दिया गया है, ये वाली डिस्टेंस हो गई टोटल 20 और 20 मिला के 40, तो ये टोटल डिस्टेंस कितनी हो जाएगी जो P1 की वैल्यू होगी, 40 प्लस 10 आ जाएगा 50, बी हो जाएगा आंसर। क्वेश्चन नंबर 18 में दिया है कि मोर सर्कल किसकी वैल्यू देता है, मोर सर्कल की रेडियस, तो ये मैक्सिमम शियर स्ट्रेस देता है क्योंकि जो रेडियस है वो मैक्सिमम उसका कोऑर्डिनेट होगा वाई कोऑर्डिनेट, ये यहाँ पे इसका सेंटर होता है। और इस तरीके से अगर सर्कल बन रहा है तो ये ऐसा पॉइंट है जिसके लिए कि वाई कोऑर्डिनेट है वो मैक्सिमम है और ये इक्वल होगा रेडियस के, और वाई कोऑर्डिनेट इक्वल होता है शियर स्ट्रेस के, तो मैक्सिमम शियर स्ट्रेस होगा ये डी। क्वेश्चन नंबर 19 है, इसमें दिया है कि कोई प्लेन है जिनमें मैक्सिमम और मिनिमम प्रिंसिपल स्ट्रेसेस हैं, उनमें कोई टेंजेंशियल स्ट्रेस नहीं होगा। तो ये तो आपको पता है कि जो प्रिंसिपल स्ट्रेसेस होते हैं वहाँ पर कोई वो नहीं एक्ट कर रहे होते हैं शियर स्ट्रेस। मोर सर्किल की अगर मैं बात करूँ तो ये अगर कोई मोर सर्किल है तो ये वाले पॉइंट्स डिनोट करते हैं प्रिंसिपल स्ट्रेसेस को। तो इन दोनों पॉइंट पर कोई भी शियर स्ट्रेस नहीं आ रहा है, ये तो एक्स एक्सिस पे ही लोकेटेड है, कोई वाई एक्सिस का कोऑर्डिनेट इनका होगा ही नहीं। तो फर्स्ट है ये सही है। सेकंड में दिए है कि म्यूचुअली परपेंडिकुलर डायरेक्शंस हैं, जो प्लेन्स हैं उनमें शियर स्ट्रेस है वो न्यूमेरिकली इक्वल होगा। तो जैसे कि ये कोई पॉइंट है, इससे परपेंडिकुलर जो पॉइंट होगा वो कौन सा होगा, जो इससे 180 डिग्री भी होगा। तो ये 180 डिग्री पे ये वाला पॉइंट आया है, तो इन दोनों पे शियर स्ट्रेस की मैग्नीट्यूड तो सेम ही होगा, डायरेक्शन अपोजिट होगी। थर्ड में दिया है कि मैक्सिमम शियर स्ट्रेस है वो इक्वल होगा half of the maximum and minimum principal stresses. अब इसको ध्यान से देखो, ये P2 था, ये P1 था, half of P1, half the sum of P1 plus P2, ये तो इस वाले पॉइंट का कोऑर्डिनेट था, सेंटर पॉइंट का, इस वाले पॉइंट का कोऑर्डिनेट था। तो ये वाला जो पॉइंट है ये तो शियर स्ट्रेस को डिनोट नहीं कर रहा है, ये तो नॉर्मल स्ट्रेस को डिनोट कर रहा है। मैक्सिमम शियर स्ट्रेस तो इस वाले के इक्वल होगा, तो थर्ड वाला गलत हो गया, बी हो गया आंसर। क्वेश्चन नंबर 20 में दिए है कि एक बॉडी है जिसमें 1200 न्यूटन सॉरी मेगापास्कल का एक टेंसाइल स्ट्रेस लग रहा है, दूसरे प्लेन पे टेंसाइल स्ट्रेस लग रहा है सिक्स सिक्स हंड्रेड मेगापास्कल का, कि इधर तो 1200 का लग रहा है और इधर 600 का लग रहा है। ये सब्जेक्टेड है शियर स्ट्रेस 400 मेगापास्कल से, तो मैक्सिमम नॉर्मल स्ट्रेस क्या होगा, 400 मेगापास्कल है, वो कुछ इस तरीके से होगा।
अब अपोजिट फेसेस में इस तरीके से डायरेक्शन आएगी और इसको बैलेंस करने के लिए जो कॉम्प्लीमेंट्री आएगा वो इस तरीके से आएगा, क्योंकि जो रेड कलर से मैंने shear stress show किया है ये एंटी क्लॉकवाइज रोटेट कर रहा है, तो ब्लू कलर से जो शो किया है मैंने अपोजिट फेसेस पे टॉप और बॉटम पे, वो क्लॉकवाइज रोटेट करेगा, और तभी तो ये इक्विलिब्रियम में रहेगा जो बॉडी है वो। अब ये क्वेश्चन में दिया है हमने सारा डेटा। अब हम इसका बनाते हैं मोर सर्किल। हमसे पूछा है मैक्सिमम नॉर्मल स्ट्रेस, तो एक पॉइंट तो ये हो गया 600 का, ये हो गया 1200 का। अब यहाँ पर शियर स्ट्रेस भी आ रहा है तो हम इन पे शियर स्ट्रेस प्लॉट करेंगे। अब मैंने यहाँ पर जो लिया है, अगर इसी के अकॉर्डिंग मैं करूँ तो रेड वाला जो मेरा है शियर स्ट्रेस वो एंटी क्लॉकवाइज रोटेट कर रहा है, तो मैं इसको नीचे प्लॉट करूंगी। इसको मैं नीचे करूंगी, ये यहाँ पर आ रहा है, कितना दिया इसका मैग्नीट्यूड 400, तो ये 400 है और इसमें आएगा ऊपर 400। इसको मिलाते हुए फिर हम बनाते हैं ये, और ये जो होता है ये डायमीटर है सर्कल का, ये जहाँ पे कट कर रहा है ये सेंटर ओ होगा और इस तरीके से ये सर्कल बन जाएगा। अब अब हमसे पूछा गया मैक्सिमम नॉर्मल स्ट्रेस, तो मैक्सिमम नॉर्मल स्ट्रेस इस वाले पॉइंट पे होगा, मतलब ये वाला डिस्टेंस हमसे पूछी गई है। अब अगर यहाँ पर शियर स्ट्रेस नहीं होता तब तो 1200 वाला ही मैक्सिमम वाला हो जाता है, क्योंकि उस केस में सर्किल है पर यहाँ से पास होता। उस केस में सर्किल कैसा होता अगर शियर स्ट्रेस नहीं लग रहा होता तो मैं आपको शो करती हूँ इसको बना के, ऐसे बनता फिर हमारा सर्कल। तो उस केस में तो 600 और 1200 ही प्रिंसिपल स्ट्रेसेस हो जाते हैं, माइनर वाले और जो मेजर वाले, बट अभी ऐसा नहीं हो रहा है। तो अब हम क्या करेंगे, हमें ये वाली डिस्टेंस निकालनी है। ये डिस्टेंस निकालने के लिए, ये डिस्टेंस तो मुझे पता है 1200 है, मुझे आगे वाली डिस्टेंस चाहिए। आगे वाली डिस्टेंस निकालने के लिए अगर मुझे रेडियस पता है तो मैं उससे निकाल सकती हूँ, फिर ओ पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स में रेडियस जितनी डिस्टेंस ऐड कर दूंगी। अब रेडियस कैसे निकालें, आप ये वाला देखिए, ब्लैक कलर में बनाती हूँ ट्रायंगल, ये ये ट्रायंगल है, इस ट्रायंगल में ये वाली डिस्टेंस होगी 300, क्योंकि ये सेंटर तो बीच में आएगा 600 और 1200 के, तो सेंटर की तो हम बता सकते हैं कि कोऑर्डिनेट्स होंगे वो 600 प्लस 1200 डिवाइडेड बाई 2 होगा, तो यहाँ से 300 तो ये डिस्टेंस होगी, ऊपर वाली डिस्टेंस है 400, तो ये कितना हो जाएगा पाइथागोरस थ्योरम से 500। तो मुझे इतना पता चल गया कि मोर सर्कल जो बन रहा है उसकी जो रेडियस है वो 500 है।
ओ पॉइंट है, ये यहाँ से कितनी डिस्टेंस पे होगा? 900 पे होगा। तो 900 में मैं रेडियस जितनी डिस्टेंस और ऐड कर दूँ तो मैं यहाँ पहुँच जाऊँगी, ये रेडियस है। तो 900 प्लस 500 ये आ गया 1400, डी आ जाएगा आंसर। आप यहाँ पे अब जो मिनिमम वाला आ रहा है माइनर प्रिंसिपल स्ट्रेस, ये वाला, ये कैलकुलेट करके एक बार आंसर करना नीचे कमेंट्स में। क्वेश्चन नंबर 21 में दिए है कि यहाँ पर जो डायग्राम दिया गया है इसके लिए ये प्लेन जो है बीडी है इस डायग्राम में, जो बी ए से 45 डिग्री का एंगल बना रहा है, उस पर नॉर्मल स्ट्रेस की वैल्यू क्या होगी। तो सबसे पहले तो हम और सर्कल बनाएँगे इसके लिए। यहाँ पे ये दिया गया 60 टेंसाइल है तो हम यहाँ पे प्लॉट करेंगे इसको, 60 जीरो का पॉइंट ये आ गया। दूसरे पे है कंप्रेसिव तो माइनस फोर्टी हो गया, तो माइनस फोर्टी जीरो ये आ गया। अब इनके बीच में आएगा सेंटर पॉइंट ओ। डाया क्या होगा जो इन दोनों के बीच की डिस्टेंस है 100, इसका हाफ हो जाएगा रेडियस 50, तो मतलब इस पॉइंट से 50 की डिस्टेंस पे यहाँ पर सेंटर पॉइंट होगा। ये डिस्टेंस अगर 50 है तो सेंटर पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स आ जाएँगे 10 0। अब मोर सर्कल बना दो आप, इस तरीके से जाएगा, ये ऐसे, ये ऐसे बनेगा। अब हमसे पूछा है ऐसे प्लेन बीडी पे नॉर्मल स्ट्रेस जो 45 डिग्री का एंगल बना रहा है, तो हम थीटा अगर प्लेन्स के बीच में एंगल है तो यहाँ पर डायग्राम में 2 थीटा का एंगल लेंगे, तो मतलब बी ए को ये वाला पॉइंट डिनोट कर रहा है, इससे 90 डिग्री के एंगल पे हम जाएँगे तो हमें ये वाली लाइन मिलेगी, ये वाली लाइन मिलेगी, मतलब इस वाले पॉइंट का हमें नॉर्मल स्ट्रेस पूछा गया है। तो इस वाले पॉइंट के लिए नॉर्मल स्ट्रेस की तो वैल्यू ये है और शियर स्ट्रेस की वैल्यू ये है, तो नॉर्मल स्ट्रेस 10 है इसका, तो डी आ जाएगा आंसर। क्वेश्चन नंबर 22 में दिया है कि प्रिंसिपल स्ट्रेसेस हैं किसी बार में, वो 160 टेंसाइल और 80 कंप्रेसिव है, तो मैक्सिमम शियर स्ट्रेस क्या होगा। फिर से हम बनाते हैं मोर सर्किल, 160 टेंसाइल है, ये आ गया 160 0, 80 कंप्रेसिव है, ये इधर आ गया माइनस का 80 और 0। इनके बीच की डिस्टेंस होती है डायमीटर, तो बीच की डिस्टेंस इनकी कितनी हो जाएगी 160 तो ये है, 80 है इधर वाली, तो 160 प्लस 80 240 इसका डाया होगा, रेडियस हो जाएगी 120 मीटर। मतलब इस पॉइंट से 120 की डिस्टेंस पे इधर पॉइंट ओ होगा।
तो ये पॉइंट ओ का कोऑर्डिनेट आ जाएँगे फोर्टी ज़ीरो। अब मैक्सिमम शियर स्ट्रेस पूछा गया है तो रेडियस के ही इक्वल होगा, क्योंकि अब ऐसा बनेगा ये मोर सर्किल। इस वाले पॉइंट पे ये जो डिस्टेंस जो पॉइंट है ये इसकी वाई को जो कोऑर्डिनेट्स है वो मैक्सिमम होंगे और वो इक्वल होंगे रेडियस के। और रेडियस हमें पता चल गया है कि ये वाली डिस्टेंस है, ये 120 है, ये है, तो यहाँ पर सी आ जाएगा आंसर। क्वेश्चन नंबर 23 में दिया है कि ये डायग्राम में जो दिया गया स्ट्रेस स्टेट बाइएक्सियल स्ट्रेस है इसमें, तो नॉर्मल स्ट्रेस क्या होगा ए बी के डायरेक्शन में। अब यहाँ पर जब आप, आप हम मोर सर्किल बनाओगे तो पहला पॉइंट भी यहाँ आ रहा है सिग्मा ज़ीरो, दूसरा पॉइंट भी यहीं आ गया, तो ये तो दोनों ओवरलैप ही कर गए, तो कोई मोर सर्किल बनेगा ही नहीं, सिर्फ पॉइंट ही बनेगा मोर सर्किल की जगह पे, तो पॉइंट की तो रेडियस ज़ीरो होती है। तो यहाँ पर नॉर्मल स्ट्रेस पूछा है तो रेडियस ज़ीरो हुई, शियर स्ट्रेस तो ज़ीरो हो गया, बट नॉर्मल स्ट्रेस पूछा है तो नॉर्मल स्ट्रेस होगा ये वाला डिस्टेंस, तो इसके लिए यहाँ पर नॉर्मल स्ट्रेस हो जाएगा सिग्मा। यहाँ पर क्या हो रहा है इस टाइप के केसेस में जब सेम मैग्नीट्यूड है और आइडेंटिकल स्ट्रेसेस है तो मोर सर्किल की जगह एक पॉइंट बन जाता है और आपके आप सारे के सारे पॉइंट्स हैं वो उसी पे लोकेट होंगे, तो सारे पॉइंट्स के लिए ही नॉर्मल स्ट्रेस तो सिग्मा रहेगा और शियर स्ट्रेस है वो ज़ीरो रहेगा। तो ए आ जाएगा, सॉरी बी आ जाएगा answer sigma. Question number twenty four में दिया है कि एक एलिमेंट है जो कि सब्जेक्टेड है स्ट्रेस से इस तरीके से, तो मैक्सिमम शियर स्ट्रेस क्या होगा। फिर से हम बनाते हैं मोर स्ट्रेस डायग्राम। ये है टेन ज़ीरो पॉजिटिव है, दूसरा वाला भी पॉजिटिव है। अब इनका बीच का पॉइंट होगा सेंटर पॉइंट ओ, तो डिस्टेंस इन दोनों के बीच की है टेन, तो यहाँ से फाइव की डिस्टेंस पे, यहाँ से फाइव की डिस्टेंस में बीच में सेंटर पॉइंट ओ आएगा जिसके कोऑर्डिनेट्स होंगे फिफ्टीन ज़ीरो। अब अगर मैं सर्कल बनाऊँ तो ऐसे बनेगा। क्वेश्चन में मैक्सिमम शियर स्ट्रेस पूछा है, इस वाले पॉइंट के लिए शियर स्ट्रेस की वैल्यू मैक्सिमम होगी और वो किसके इक्वल होगी, रेडियस के इक्वल होगी, बी आ जाएगा आंसर। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव में दिया है कि मोर सर्कल ऑफ स्ट्रेस है वो ऐसे दिया गया है, तो इस केस में डायमीटर पूछा है मोर सर्कल का, टेन वाला है ये यहाँ आ गया टेन ज़ीरो, दूसरा वाला आया वो भी यहाँ आ गया। अब दोनों पॉइंट अगर ओवरलैप ही कर गए तो दोनों के बीच में कोई डिस्टेंस, कोई गैप है ही नहीं, तो इसका डायमीटर तो उसी के इक्वल होता था, तो डायमीटर ज़ीरो हो गया, डी आएगा आंसर।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स में दिया है कि एक थिन रोड है टेन एम एम जिसका डायमीटर है, सब्जेक्टेड है टेंसाइल फोर्स से seven eight five zero kilo newton newton के, तो प्रिंसिपल स्ट्रेस और मैक्सिमम शियर स्ट्रेस क्या होंगे? अब यहाँ पे सिर्फ टेंसाइल फोर्स लग रहा है तो कोई शियर स्ट्रेस तो होगा नहीं। टेंसाइल स्ट्रेस हम यहाँ पे निकाल लेंगे, P upon A seven eight five zero five by four into ten का स्क्वायर, तो ये न्यूटन पर एम एम स्क्वायर में आ जाएगा यहाँ पर हंड्रेड। अब हंड्रेड का टेंसाइल स्ट्रेस लग रहा है तो इसका हम मोर सर्किल बनाएंगे तो एक तो क्या लग रहा है इस तरीके से है, तो यहाँ पर तो हंड्रेड का लग रहा है, इस वाले प्लेन पे तो कुछ लग नहीं रहा है, तो इसमें तो जीरो जीरो हो गया, ये हो गया। दूसरे वाले में लग रहा है हंड्रेड और शियर स्ट्रेस जीरो, तो ये हंड्रेड जीरो हो गया। इनका सेंटर पॉइंट होगा वो होगा ओ पॉइंट, सर्कल का जो ओ होगा सेंटर होगा, तो ये इनका बीच का सेंटर पॉइंट आ जाएगा फिफ्टी जीरो पे। अब अगर मोर सर्कल बनाते हैं तो वो इस तरीके से बनेगा। हमसे पूछा है प्रिंसिपल स्ट्रेस और maximum shear stress. Maximum shear stress तो किसके इक्वल होगा, रेडियस के इक्वल होगा। रेडियस कितनी है, ये वाला डिस्टेंस फिफ्टी है। तो प्रिंसिपल स्ट्रेसेस तो क्या हो गए हंड्रेड और जीरो, क्योंकि अब ये हंड्रेड वाला जो प्लेन है उस पर कोई शियर स्ट्रेस लग नहीं रहा है तो ये प्रिंसिपल प्लेन हो गया, और दूसरा है वो ये वाला प्रिंसिपल प्लेन है जो जीरो जीरो वाला है। और शियर स्ट्रेस है ये आ जाएगा यहाँ पर इसके रेडियस के इक्वल फिफ्टी, तो बी आ जाएगा आंसर। नंबर ट्वेंटी सेवन में दिया है कि प्रिंसिपल स्ट्रेसेस है वन फिफ्टी और फिफ्टी, वन फिफ्टी टेंसाइल है, फिफ्टी कंप्रेसिव है, तो मैक्सिमम शियर स्ट्रेस क्या होगा? तो हम मोर सर्किल प्लॉट करते हैं सबसे पहले। 150 टेंसाइल है और शियर स्ट्रेस यहाँ पर कुछ है नहीं, तो ये एक पॉइंट आ गया हमारा 150 जीरो। दूसरा 50 कंप्रेसिव है तो ये इधर आ जाएगा 50 जीरो। अब मोर सर्किल है वो इन दोनों पॉइंट से पास होगा और इसका सेंटर होगा इन दोनों के मिड पे, इन दोनों के मिड पे सेंटर होगा, तो डाया इसका आ जाएगा 50 प्लस 150 200 और रेडियस आ जाएगी 100, तो मतलब इससे 100 की डिस्टेंस पर पॉइंट ओ होगा, तो पॉइंट ओ के कोऑर्डिनेट्स हो जाएंगे 50 0, ये ओ के कोऑर्डिनेट्स हो गए और मोर सर्किल बनेगा किस इस तरीके से, इस तरीके से जाएगा। हमसे पूछा गया है कि मैक्सिमम शियर स्ट्रेस है उसकी वैल्यू क्या होगी, तो ये अगर सेंटर पॉइंट है तो ये वाला पॉइंट ऐसा होगा जिसके लिए शियर स्ट्रेस की वैल्यू मैक्सिमम है और वो रेडियस के इक्वल होगा हंड्रेड के। ए आएगा आंसर। ये थोड़ा सा दिखने में डिस्प्रपोर्शनेट बन जाते हैं डायग्राम, बट आपको अगर समझ आ गया कंसेप्ट तो आप समझ जाओगे कि ये इस तरीके से है ऐसे, और फिर मेरा सर्किल जो है वो ऐसे जा रहा है इन चारों पॉइंट से पास होता हुआ। क्वेश्चन नंबर 28 में दिया है कि एक स्ट्रेंड मटेरियल है, दो परपेंडिकुलर डायरेक्शन में टेंसाइल स्ट्रेसेस ये एक्ट कर रहे हैं। इंटेंसिटी ऑफ टेंजेंशियल स्ट्रेस क्या होगा एक ऐसे प्लेन पर जो 50 डिग्री पे लाई कर रहा है माइनर स्ट्रेस एक्सिस से। तो सबसे पहले तो आप ये बना दो डायग्राम, 100 का ये हो गया माइनर प्रिंसिपल स्ट्रेस, ये हो गया। दूसरा है, सॉरी थाउजेंड है, ये हंड्रेड नहीं है। दूसरा हो गया टू थाउजेंड जीरो, इनके बीच में सेंटर आएगा, सेंटर आ जाएगा 1500 पे, दोनों से इक्वल डिस्टेंस पे। और अब सर्कल बनेगा वो कुछ ऐसे बनेगा। अब क्वेश्चन में मेरे से पूछा गया है कि माइनर प्रिंसिपल प्लेन है उससे 15 डिग्री पर के एंगल पर ये प्लेन है माइनर स्ट्रेस वाले से, तो इस वाले से हम 30 डिग्री पे वैल्यू निकालेंगे। तो यहाँ से ये एंगल आएगा 30 डिग्री। इस पॉइंट का हमें कोऑर्डिनेट्स चाहिए, पूछा गया टेंजेंशियल स्ट्रेस मतलब ये वाला कोऑर्डिनेट चाहिए वाई एक्सिस वाला। अब ये अगर 30 डिग्री है, रेडियस इसका कितना हो जाएगा 500। ये जो यहाँ पर बन रहा है ट्रायंगल, इसमें ये एंगल मुझे पता है 500, ये एंगल 30 डिग्री है और ये रेडियस 500 है, तो इधर का कंपोनेंट आ जाएगा 500 कोस 30 और इधर का आ जाएगा 500 साइन 30, ये वाला आ जाएगा, ये जो डिस्टेंस है 500 साइन 30, और साइन 30 की वैल्यू होती है वन बाई टू, तो 250 आ जाएगा, बी आएगा आंसर। क्वेश्चन नंबर 29 में दिए है कि दो डायमेंशन स्ट्रेस सिस्टम है कोई, इसमें जीरो रेडियस है, तो बोथ प्रिंसिपल स्ट्रेसेस किस तरीके से हैं। तो जीरो रेडियस कब आएगा, जब एक ही पॉइंट पे लाई कर जाएँ दोनों। एक ही पॉइंट पे लाई कब करेंगे P1 और P2, कि दोनों का डायरेक्शन भी सेम है, मतलब लाइक टू ईच अदर है, या तो कंप्रेसिव है दोनों या टेंसाइल है, और मैग्नीट्यूड भी सेम है, equal magnitude and of same sign. Question number 30 में दिया है कि एक मेंबर है जिस पर एक्सियल टेंसाइल लोड लग रहा है।
तो ग्रेटेस्ट उसमें जो नॉर्मल स्ट्रेस एक्ट कर रहा होगा वो किसके इक्वल होगा? तो मेंबर है जिसमें एक्सियल टेंसाइल लोड लग रहा है, ये कोई मेंबर है, इसमें सिर्फ टेंसाइल ही लोड लग रहा है, तो इन वालों पे तो कोई जो सिग्मा वाई है वो तो जीरो होगा, कोई नॉर्मल स्ट्रेस इन प्लेन्स पे है नहीं, तो ये पॉइंट तो आ गया जीरो जीरो। दूसरा पॉइंट आ गया, मान लिया कि सिग्मा एक्स है ये जो टेंसाइल स्ट्रेस है वो, तो सिग्मा एक्स जीरो आ गया। अब इसमें मोर सर्किल बनेगा, ये तो बीच का पॉइंट सेंटर पॉइंट आ जाएगा, sigma x by two zero, ये आ गया ओरिजिन, ये सेंटर पॉइंट, ओरिजिन नहीं सॉरी सेंटर पॉइंट है सर्कल का, और ऐसे बनेगा ये Mohr circle. Greatest normal stress किसके इक्वल है? ये है ग्रेटेस्ट नॉर्मल स्ट्रेस और ये है ग्रेटेस्ट या मैक्सिमम शियर स्ट्रेस। तो ग्रेटेस्ट नॉर्मल स्ट्रेस है वो सिग्मा एक्स के इक्वल है, और हम ये भी कह सकते हैं कि ये जो मैक्सिमम शियर स्ट्रेस है उसका ट्वाइस है, तो सी आ गया answer. Last question, question number thirty one में दिया है कि मैक्सिमम अलाउेबल शियर स्ट्रेस है किसी सेक्शन में हंड्रेड के जी पर सेंटीमीटर स्क्वायर और बार में टेंसाइल फोर्स इतना लग रहा है, तो कितना, अगर स्क्वायर शेप है तो कितना उसका डायमेंशन रिक्वायर्ड होगा। अगर ए उसकी साइड है और इतना टेंसाइल फोर्स लग रहा है तो उस पर जो स्ट्रेस आएगा टेंसाइल वाला वो ये आएगा। अब अगर कोई बार है उसमें सिर्फ टेंसाइल ही लग रहा है तो सिग्मा वाई तो उसका जीरो है, तो ये जीरो जीरो हो गया, ये सिग्मा एक्स जीरो हो गया, और ऐसा मोर सर्कल बनेगा। तो टो इक्वल होगा इस केस में सिग्मा एक्स बाई टू के। टो की वैल्यू दी गई है हंड्रेड, इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए टो। सिग्मा एक्स हो जाएगा five thousand divided by A square और ये टू आ जाएगा यहाँ पर। तो यहाँ से आप ए निकालोगे तो फाइव सेंटीमीटर आ जाएगा, बी होगा आंसर। तो देख के आपको समझ आया होगा। एक बार आप फिर से इन क्वेश्चंस को खुद से प्रैक्टिस करें, टाइम लगेगा थोड़ा सा, एक बार दो बार प्रैक्टिस करने की जरूरत पड़ेगी, लेकिन उसके बाद आपको इस चैप्टर में कुछ भी बार बार पढ़ने की, रिवाइज करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में एक नए टॉपिक के साथ। पढ़ाई करते रहिए, ऑल द वेरी बेस्ट।